भारत और चीन की बीच गलवांग घाटी के पास चीनी सैनिकों के साथ कोई जड़प में भारत के कर्णल समेद 20 जवान शहीद होने की खबर से पूरे देश में शुक का माहौल है वहीं इसी जड़प के दोरान 43 चीनी सैनिकों के धेर होने की भी खबर सामने आ रही है हाला कि ये भी साथ नहीं है भारतिय जवानों की शहादत का गम पूरे देश में देखा जा रहा है सोशल मीडिया पर इन जवानों को श्रद्धांजली दी जा रही है फिल्मी सितारों ने भी सैनिकों की शहादत पर शत शत नमन किया सदी के महनाय का मिताब बच्चन ने सोशल मीडिया पर लिखा जरा आँख में भर लो पानी जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी हमें सुरक्षित रखने के लिए उन्होंने अपनी जिंदगी दाव पर लगा दी भारतिय जवानों को सलाम जैहिंद अक्षे कुमार ने लिखा जवानों की शहादत की खबर से पूरी तरह से स्थब्द हूँ हम हमेशा सैनिकों के कर्जदार रहेंगे रितिक रोशन ने लिखा लदाक में जवानों की शहादत की खबर सुनकर मन भारी हो रहा है सेना के जवान अभी भी सरहत पर मजबूती से खड़े हैं, शहीदों को शृधांजली यामी गौतम ने लिखा, बाहदुर जवानों की शहादत को सलाम, सेना के जवानों के त्याग के हम हमेशा कर्जदार हैं, शहीद जवानों को दिल से नमन और शृधांजली बॉलिवुड डाक्टर सोनु सूध ने शहीद हुए कर्णल संतोष के लिखा, संतोष बाबू आप हमारे दिल में हमेशा रहोगे, आपका ये एहसान देश कभी नहीं भूलेगा, आपके और आपके परिवार को सलाम नेहा दूपिया ने लिखा, शहीद जवानों के परिवार को संत्फना, इन बहादूर जवानों ने हमारी सुरक्षा के लिए अपना जीवन दाओ पर लगा दिया है, हम उनके कर्जदार हैं इन सब के साथ साथ अधनान सामी, सोफी चौधरी, निम्रत कौर, हिमान शकूली समेट तमाम सितारों ने भी दुख जाहिर किया और शहीद हुए जवानों को श्रधाच लीदी मोनी रोय ने जवानों की शहादत की खबर पर लिखा, भगवान इसे बंद कराओ, परिवार के लिए बहुत सारी दुआई विगी कौशल, तापसी पन्नू, सुनाक्षी सिनह, इशागुपता समेट तमाम सितारों ने भारचीन विवाद में शहीद हुए जवानों को लेकर शोग व्यक्त किया अगर आपको हमारे ये विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप इंटर्टेंट्मेंट की कोई भी खबर मिस ना करें चाहे बॉलिवुड और टीवी से जुड़ी बिग निउस हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिबिटीज की डेटिंग फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंट्रुवर्सीज हर विडियो मिलेगा E24 पर तो फिर धमाकेदार इंटेटीन्मेंट के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे इच वर्टी फोर्ट